नमस्कार, आप देख रहे हैं news चौबीस और मैं हूं मधुबाला आपके साथ। लोकसभा चुनाव प्रचार के आखिरी दिन नेता प्रतिपक्ष tejashwi yadav ने एक बार फिर से प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए भाजपा पर जमकर निशाना साधा है और साथ ही साथ chirag paswan पर भड़ास निकाली है। chirag paswan को निशाना पर लेते हुए कहा है कि इस बार भाजपा को बिहार की जनता, देश की जनता पस्त कर देगी। साथ ही साथ chirag paswan को अपने ही जाति के ओ बी सी के लोग ही पस्त करने वाले। आगे और tejashwi yadav ने chirag paswan और भाजपा को निशाने पर लेते हुए क्या कुछ कहा है, मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। लोकसभा चुनाव प्रचार का कल ही आखिरी दिन था। राजद नेता tejashwi yadav ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए भाजपा पर जमकर निशाना साधा है और साथ ही साथ chirag paswan पर जमकर भड़ास भी निकाला है। उन्होंने भाजपा पर निशाना साधते हुए कहा है कि आखिरी चरण के चुनाव में भाजपा को भारतीय जनता पस्त कर देगी। chirag paswan को चुनाव में यही ओ बी सी के लोग जमकर बताएंगे। लोकसभा चुनाव के लिए अंतिम चरण का गुरुवार को चुनाव प्रचार थम चुका है। एक जून को अंतिम फेज के लिए वोटिंग होनी है। चुनाव प्रचार के आखिरी दिन बिहार के पूर्व डिप्टी सी एम और राजद नेता tejashwi yadav प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। इस दौरान उन्होंने भाजपा पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने भाजपा पर कटाक्ष करते हुए कहा कि चुनाव प्रचार तो खत्म हो चुका है, जो आखिरी चरण का चुनाव है उसमें भारतीय जनता पार्टी को भारतीय जनता पस्त कर देगी। भाजपा इस बार सफा चट हो जाएगा। वहीं chirag paswan के सनातन विरोधी बयान पर tejashwi yadav ने कहा कि वो ये सब भाषा नहीं बोलेंगे तो क्या कहेंगे, उनका पूरा रंग रूप आर एस एस वाला हो गया है। भाजपा के रंग में वो तो इसी तरह की बातें करेंगे ना, वो मेरे धर्म पर सवाल खड़ा कर रहे हैं और मुझे ही धर्म विरोधी बता भी रहे हैं। मेरा नाम क्या है, यानी वो पिछड़ों को बोल रहे हैं कि पिछड़े सनातन विरोधी हैं, ओ बी सी सनातन विरोधी हैं। यही ओ बी सी के लोग chirag paswan को चुनाव में इस बार बताएंगे। वहीं chirag paswan के अयोध्या जाने वाले सवाल पर उन्होंने कहा कि बस टीक रखना बाकी रह गया है। tejashwi yadav ने आगे कहा कि चुनाव दिन प्रतिदिन बढ़ रहा है। एन डी ए सोचा था कि चुनाव सात चरण में होगा तो फायदा उन्हें होगा, लेकिन फायदा हमने उठा लिया और जनता पूरी तरीके से गोलबंद हो गई। जनता भाजपा के झूठ के एजेंडे को समझ चुकी है और जो सही में मुद्दा है उस पर बात करनी है। चाहे chirag paswan हो या भाजपा के कोई अन्य नेता हो, किसी ने नौकरी की बात की, किसी ने ये बताया कि बिहार का विजन क्या है। tejashwi ने कहा कि भाजपा वाले हम लोगों को ही गाली देते रहे, इसका मतलब यह है कि उन लोगों ने tejashwi yadav को ही गाली देने में सारा समय खफा दिया है। बिहार की जनता अब गाली नहीं सुनना चाहती है। प्रधानमंत्री Modi पर कटाक्ष करते हुए tejashwi yadav ने कहा है कि Modi जी का सब कुछ स्क्रिप्टेड होता है, फोटो शूट होता है, उन्हें मूवी करना होता है, वो अपना रील बना रहे। नौजवानों को मोदी जी से एक बात सीखनी चाहिए कि रील कैसे बनाया जाता है। तो जैसा कि आपने सुना, नेता प्रतिपक्ष tejashwi yadav chirag paswan को लेकर क्या कुछ बोलते हुए नजर आ रहे हैं। आपको वहीं पर बता दूं कि chirag paswan को लेकर कहना है कि इस बार chirag paswan को उनके ही जाति ओ बी सी के ही लोग उन्हें इस बार के वोट में इस बार के वोट में उन्हें बता देंगे कि किस तरीके से जिस तरीके से ओ बी सी वाले लोगों के लिए chirag paswan बोलते हुए नजर आ रहे हैं, तो इस बार उन्हें पता चल जाएगा। और साथ ही साथ भाजपा को भी निशाने पर लेते हुए कहना है tejashwi yadav का कि इस बार भाजपा पस्त हो जाएगा, भाजपा के ही जनता उन्हें पस्त कर देगी। और साथ ही और आपको वहीं पर बता दूं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi पर कटाक्ष करते हुए tejashwi yadav का कहना है कि इस बार जिस तरीके से प्रधानमंत्री को रील बनाना स्क्रिप्टेड तैयार करते हैं, जिस तरीके से वो रील बनाते हैं, तो नौजवानों को भी उनसे सीखनी चाहिए कि आखिर रील कैसे बनाया जाता है। बाकी इस मुद्दे पर आप सबकी क्या कहना है कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बता दीजिएगा। फिलहाल इस वक्त की खबर में इतना ही और ऐसे ही तमाम खबरों के लिए देखते रहिए एक news twenty four. वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही हमारे यूट्यूब चैनल ek news twenty four को सब्सक्राइब करें। यदि आप हमारे फेसबुक पेज को देख पा रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को फॉलो करें। धन्यवाद।